समाचार शो। नवीनतम विकास में मैथ्यू वैन डेर पोएल ने पेरिस-रूबैक्स रेस में जीत हासिल करते हुए लगातार दूसरे वर्ष कोबल्स पर विजय प्राप्त की है, जिसे उत्तर का नरक कहा जाता है। उनतीस वर्षीय डच विश्व चैंपियन ने 60 किलोमीटर की एकल ब्रेकअवे के साथ अपना प्रभुत्व प्रदर्शित किया। वैन डेर पोएल की जीत फ्लैंडर्स टूर में उनकी जीत के ठीक एक सप्ताह बाद आई है। 260 किलोमीटर की क्रूर दौड़ में, जिसमें सत्तावन किलोमीटर की कठिन दौड़ शामिल थी, वह अपने प्रतिद्वंद्वियों से आगे निकल गया और निकटतम पीछा करने वालों से लगभग तीन मिनट पहले लाइन पार कर गया। रविवार की जीत वैन डेर पोएल के लिए एक उल्लेखनीय उपलब्धि है, जो कई साइकिलिंग विषयों में अपनी बहुमुखी प्रतिभा के लिए जाने जाते हैं। ये जीत उनके प्रभावशाली रिकॉर्ड को जोड़ती है, जिसमें एमस्टेल गोल्ड रेस और स्ट्रेट बियांचे में जीत शामिल है।